हेलो एवरीवन, मैं हूँ सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहाँ हम सीख रहे हैं Laravel ठीक है? तो Laravel का पहला जो वीडियो था उसमें हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार से कंपोजर को डाउनलोड किया जाता है और फिर लार्वा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जाता है, मतलब बनाया जाता है, ठीक है? तो आज का वीडियो भी मैं मैं लार्वा प्रोजेक्ट क्रिएट करूँगा, मगर कंपोजर कैसे डाउनलोड किया जाता है वो मैं नहीं दिखाऊँगा, वो तो प्रीवियस वीडियो मैंने दिखा दिया था, ठीक है? तो सबसे पहले देखिए मैं आपको सीएमडी से दिखा रहा हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे सीएमडी टाइप कर रहा हूँ और उसके बाद कमांड प्रमोट को मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे सीडी लिख कर मैं डेस्कटॉप में जा रहा हूँ। देखिए डेस्कटॉप, सीडी डेस्कटॉप में जाने के बाद कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको डेस्कटॉप में ही जाना है, आप अपना लोकेशन जो भी है वो आप खोज लीजिए, ठीक है ना। आ, मैं डेस्कटॉप में जा रहा हूँ क्योंकि मुझे डेस्कटॉप में क्रिएट करना है प्रोजेक्ट। उसके बाद में इस डेस्कटॉप में मैं एक तो लार्वा प्रोजेक्ट क्रिएट करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा composer, C O M P O S E R composer, ठीक है। उसके बाद में मैं लिखूंगा क्रिएट और then यहाँ पे हमको लिखना होगा प्रोजेक्ट, ठीक है, और स्पेस देंगे हम लोग। और उसके बाद में यहाँ पे देखिए दो बार हम लोग को इस प्रकार से माइनस साइन देना होगा और फिर यहाँ पे लिखना होगा P E R, P E R और एफ ई आर, ठीक है। Then उसके बाद एक हाइपेन और फिर डी आई एस टी और उसके बाद में फिर L A R A V E L, फिर स्लैश और फिर R L A R A V E L, उसके बाद में फिर आपका प्रोजेक्ट का नाम। जैसे मैं यहाँ प्रोजेक्ट का नाम लिख रहा हूँ माई न्यू प्रोजेक्ट, इस तरह से मैं नाम दे रहा हूँ, ठीक है। इतना लिखने के बाद में सिंपली क्या करना है, आपको इंटर मारना है। और देखिए यहाँ पे इंस्टॉलिंग Laravel क्लास Laravel ये आपका स्टार्ट हो जा रहा है और आपके डेस्कटॉप में एक आपका फोल्डर बन जाएगा माई न्यू प्रोजेक्ट नाम का, ठीक है। देखिए जैसे कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे आपका दिखाएगा सक्सेसफुली वाला मैसेज, ठीक है। अब जो वो जो फोल्डर है उस फोल्डर का नाम हम लोग क्या दिए थे, उस फोल्डर का नाम हम लोग दिए थे माई न्यू प्रोजेक्ट, है ना। तो यहाँ पे मैं एक बार सीडी लिखता हूँ, उसके बाद माई न्यू P R O J E C T project. जैसे इंटर मारूँगा, अभी हम लोग वो फोल्डर के अंदर आ गया है। अब इसको मैं विजुअल कोड एडिटर में खोलने वाला हूँ, है ना, विजुअल स्टूडियो कोड एडिटर जो है। तो क्या करूँगा मैं, यहाँ पे अगर डायरेक्ट खोलना चाहते हैं अगर आप सीएमडी से ही, तो यहाँ पे आप कोड लिखिएगा, स्पेस दीजिएगा और उसके बाद डॉट दे दीजिएगा और उसके बाद इंटर प्रेस करिएगा। तो ये क्या होगा, डायरेक्ट अब हमारा जो ये जो फोल्डर है ये आपका विजुअल कोड एडिटर में ओपन हो जाएगा। देखिए अभी मैं यहाँ पे सबसे पहले तो ये welcome screen जो डिस्प्ले हो रहा है इसको काट देता हूँ, और काटने के बाद में ये हमारा फोल्डर देखिए, ये हमारा फोल्डर है, है ना। फोल्डर that means जो हम लोग वहाँ पे नाम दिए थे ना my new project, वो है। और इसको मैं अगर क्लिक करके खोल देता हूँ अगर, तो यहाँ पे जो फाइल है ये ऑटोमेटिक जनरेट हुआ है, जैसे हम लोग क्रिएट प्रोजेक्ट लिखे थे, और तो ये सब Laravel का ही है, ठीक है। ये सारा चीज जो है आप एक ही साथ नहीं सीख सकते, ठीक है। धीरे धीरे करके मैं आपको बताते जाऊँगा और समझाते हुए जाऊँगा कि कौन सा प्रोजेक्ट कब और किस लिए हम लोग यूज करते हैं। लेकिन सबसे पहला जो है हम लोग इसको ओपन करना सीखते हैं। हालाँकि पिछले वाला वीडियो में भी हम लोग ओपन किए थे, स्टार्ट किए थे। जैसे ब्राउजर में ये पेज हम लोग देखना चाहते हैं ना भाई कैसा दिखेगा, तो उसके लिए क्या करना होगा, देखिए सीएमडी से तो हम लोग यहाँ पे किए थे। जैसे कि यहाँ पे अगर हम लोग जाए और इस प्रोजेक्ट के अंदर में ही है, अगर मैं यहाँ पे पीएचपी लिखूं और फिर आर्टिशन लिख दूं और उसके बाद में आर्टिशन के बाद में एस ई आर वी लिखूं और इंटर मार दूं, तो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। बट यहाँ से मैं नहीं लिख रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं, देखिए यहीं पे आप टर्मिनल में जाइए और यहाँ पे न्यू टर्मिनल में क्लिक कर दीजिए, तो नीचे में यहाँ पे टर्मिनल आपका ओपन होगा। देखिए यहाँ पे आप यहाँ टर्मिनल में भी आप यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, पीएचपी लिखना है और फिर आर्टिशन लिखना है, आर्टिशन लिखना है और उसके बाद S C R V serve लिखना है और लिखने के बाद में आपको इंटर मारना है। तो एक्चुअली में देखिए ये आपका एक तो डेवलपमेंट सर्वर स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। Laravel development server started at, यहाँ पे अब इसको, इसको आप यहाँ से कॉपी करके अपना ब्राउजर में आप पेस्ट करके ओपन कर सकते हैं, या फिर आप कंट्रोल प्रेस करके रखिए और यहाँ पे आप क्लिक करिए जो हाथ बना हुआ है, तो ऑटोमेटिक आप आपका ब्राउजर जो है वो ओपन होगा और आपको यही लिंक में आपका ब्राउजर खुलेगा।
देखिए ये ओपन हो रहा है और यहाँ पे देखिए यही लिंक था ना। अब देखिए ये पेज ये पेज कहाँ पे है, जो पेज हम देख रहे हैं एक्चुअली में वो पेज कहाँ पे, ये जानना है हम लोगों को। अगर सबसे पहले हम लोग कोई भी चीज़ सीखते हैं तो एक तो होता है ना कि चलिए अपना कुछ लिख के देखे या हमको पता कैसे चलेगा ये पेज कहाँ पे है। तो इसके लिए देखिए मैं आपको बता दूं, ये जो पेज आ रहा है ये आपका रिसोर्स में जाइए, रिसोर्स में जाने के बाद में व्यू में जाइए और व्यू में जाने के बाद में यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है welcome dot blade dot P H P, यही पेज है ये वाला। अब देखिए यहाँ पे जो पेज है, ये पेज को अगर हम लोग यहाँ पे जो भी लिखा हुआ है, अगर ये सारा को मैं कंट्रोल ए करूं और फिर मैं डिलीट करके मिटा देता हूँ। और मिटाने के बाद मैं अपना यहाँ पे एच टी एम एल कोड लिखता हूँ। देखिए H T M L five और उसके बाद में यहाँ पे मैं लिखता हूँ एच वन, यहाँ पे मैं यहाँ पे एच वन टैग यूज कर रहा हूँ और यहाँ पे लिख रहा हूँ माई पेज इन लारावेल, ठीक है। और अगर अब हम जाके यहाँ पे अगर इसको रिफ्रेश करें तो देखिए माई पेज इन लारावेल, ये चेंज आपको दिखेगा, ठीक है। अब रहा सवाल कि अगर हम कुछ नया पेज अगर बनाते, जैसे यहाँ पे welcome dot blade dot P H P है, उसी प्रकार से अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता व्यू के अंदर में, व्यू फोल्डर है ना, देखिए यहाँ पे ये रिसोर्स के अंदर में एक व्यू फोल्डर है और व्यू फोल्डर के अंदर में मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ और न्यू फाइल यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ। अभी यहाँ पे जो न्यू फाइल हम मैं बना रहा हूँ, यहाँ पे मान लीजिए कि मैं लिख रहा हूँ S T U D N T student dot blade. देखिए dot P H P dot H T M L dot C S S इस प्रकार से हम लोग फाइल बनाते थे। बट यहाँ पे अगर आप लार्वा फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा blade dot P H P. तो फिलहाल आपको इसी प्रकार से लिखना है, ऐसा आप सोच के चलिए, ठीक है। उसके बाद फिर ब्लेड के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे एक्चुअली ये होता क्या है। बट अभी फिलहाल के लिए यहाँ पे आपको ऐसा ही करना है। स्टूडेंट जो भी पेज का नाम होगा आप दीजिए, स्टूडेंट वगैरह जो भी लिखना लिखिए, बट जब फाइल का एक्सटेंशन देंगे तो यहाँ पे आपको dot blade dot P H P इस प्रकार से लिखना है। तो ये फाइल एक तो बन गया। अब इस फाइल में फिर से मैं यहाँ पे एच टी एम एल लिखता हूँ और then अब यहाँ पे फिर मैं यहाँ पे एच वन टैग, यहाँ पे मैं यहाँ पे काम करते चलिए डीव ले लेते हैं और इसका क्लास जो रहेगा वो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हेडर, और इसके अंदर में फिर मैं इसके अंदर में फिर मैं एच वन टैग लेता हूँ और एच वन टैग के अंदर में फिर मैं यहाँ पे लिखता हूँ माई न्यू पेज, ठीक है। अगर सी एस एस ऐड करना चाहते हैं तो फिलहाल के लिए यहाँ पे इस तरह से स्टाइल टैग यूज़ करके हम लोग इसमें कुछ सी एस एस भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे डॉट हेडर मैं लिखता हूँ और इसके अंदर में मैं सिंपल यहाँ पे सिर्फ बैकग्राउंड कलर अभी देता हूँ, back G R O U N D background, और उसके बाद यहाँ बैकग्राउंड में रेड कर देता हूँ और इसका जो कलर है उसको मैं वाइट कर देता हूँ, W H I T white. और उसके बाद में टेक्स्ट अलाइन जो है, टेक्स्ट अलाइन जो है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेंटर। बस इतना थोड़ा से ही सी एस एस हम लोग इस पर अप्लाई करते हैं। अब रहा बात कि अगर मैं यहाँ जाऊँ और मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो क्या होगा, मेरा वो पेज तो डिस्प्ले नहीं हो रहा ना। अब इस पेज को अगर मैं डिस्प्ले करवाना चाहता हूँ, जैसे मैं चाहता हूँ कि ये जो student dot blade dot P H P जो कि व्यू, व्यू फोल्डर के अंदर में है और ये जो व्यू फोल्डर ये हमारा रिसोर्स में है, ठीक है, तो कैसे मैं दिखा सकता हूँ, तो उसके लिए हम लोग को जाना होगा रूट्स में, ठीक है। रूट्स में जाने के बाद हम लोग को जाना होगा वेब डॉट पी एच पी में, और वेब डॉट पी एच पी में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है रूट, ठीक है, फिर ये स्कोप रेजोल्यूशन मतलब डबल सेमीकॉलन गेट, और फिर यहाँ पे स्लैश और फिर एक फंक्शन और यहाँ पे ये welcome दिया हुआ। अभी यहाँ पे देखिए ये जो स्लैश दिया हुआ ना सिंगल स्लैश, इसका मतलब होता है कि ये होम पेज खुलेगा, जो पहला पेज है वो खुलेगा, होम पेज खुलेगा। That means ये हमारा होम पेज है, है ना। और ये हमारा होम पेज कैसे है भाई, क्योंकि यहाँ पे web dot P H P जो है इसके अंदर में welcome लिखा हुआ है। अगर यहाँ से welcome मैं हटा दूं और S T U D E N T student अगर लिख दूं और उसके बाद मैं जाके इसको फिर से अगर रिप्लेस, रिफ्रेश करूं, रिप्लेस नहीं, तो देखिए माई न्यू पेज ये आपका यहाँ पे दिखेगा। अब और एक चीज हम लोग देख लेते हैं, अगर मैं चाहूं तो यहाँ पे इसको मैं कॉपी कर दूं और उसके बाद मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर दूं, ठीक है। मतलब इस प्रकार से रूट और गेट लिखना होगा, पूरा लिखना लिख सकते थे हम लोग। और ये जो है ये एक्चुअली होता है, यहाँ पे हम लोग देते हैं यूआरएल, यूआरएल मतलब पाथ। अभी मैं यहाँ पे लिख दूं S T D P A G, तो ये यूआरएल हो गया। अब ये जो यूआरएल है ये क्या काम आएगा भैया, देखिए यहाँ पे जो welcome वाला पेज था वही रखते हैं हम लोग, यहाँ पे welcome वाला पेज ही रखते हैं। अब इसको अगर मैं ओपन करूं तो यहाँ पे जो दिखेगा वो कौन सा पेज दिखेगा, welcome वाला पेज दिखेगा। और ऊपर में जाकर अगर मैं यहाँ पे स्लैश दूं और स्लैश देने के बाद में यहाँ पे, अभी वहां पे हम लोग क्या लिखे थे, हम लोग एस टी डी और उसके बाद में क्या लिखे थे एक बार देख लेते हैं। हम्म, हाँ, एस टी डी पेज लिखे थे, तो यहाँ पे पी ए जी लिखे, इंटर अगर हम लोग मारते हैं तो देखिए यहाँ पे आपका ये वाला पेज खुलेगा। बात समझ में आया?
और ये चीज़ हम लोग और एक तरीका से कर सकते हैं, जैसे कि देखिए व्यू में चलते हैं और यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ और एक फ़ाइल यहाँ बना लेता हूँ और इस फ़ाइल को मैं यहाँ पे S T A F F staff लिखता हूँ, फिर डॉट लिखता हूँ, फिर B L A D E blade लिखता हूँ, फिर डॉट लिखता हूँ, फिर पी एच पी लिख देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे मैं इसी को ही यहाँ से कॉपी करता हूँ और फिर staff dot blade dot P H P में जाता हूँ और इसको पेस्ट कर देता हूँ। बस यहाँ पे जो माई न्यू पेज लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं simple S T A F F staff detail लिख देता हूँ, यहाँ डिटेल लिख देता हूँ। और उसके बाद में अब हम लोग web dot P H P में वापस आते हैं और देखिए अब इसको भी अगर कोई यूआरएल सेट करना है हम लोगों को तो यहाँ पे हम लोगों को क्या लिखना होगा, रूट लिखना होगा, फिर सेमी कॉलन देना होगा और उसके बाद में यहाँ पे हम लोगों को व्यू लिखना होगा। और व्यू के बाद में व्यू का स्पेलिंग यहाँ गलत लिख रहा हूँ मैं, ये सब व्यू लिखा जाता है। फिर ब्रैकेट ओपन क्लोज हो करना होगा और यहाँ पे दो पैरामीटर हम लोग को पास करना होगा। यहाँ पे आएगा आपका यूआरएल और उसके बाद में यहाँ पे कॉमा और यहाँ पे आएगा आपका पेज का नाम, पेज नेम, ठीक है। तो फिलहाल जो पेज नेम है हमारा वो क्या है, वो S T A F F staff है और यूआरएल जो मर्जी है आपका यहाँ पे दीजिए। तो मैं यहाँ पे इसका नाम S T A F F same भी रख सकते हैं हम लोग, स्टाफ भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं अभी यहाँ जाऊँ वापस और यहाँ पे एस टी डी पेज जो लिखा हुआ था इसका बजाय मैं यहाँ पे अगर S T A F F लिख दूँ और इंटर मारूं तो देखिए ये स्टाफ डिटेल खुलेगा यहाँ, ठीक है। अब इसी चीज को हम लोग यहाँ पे लिंक का द्वारा भी खोल सकते हैं। जैसे ये हमारा होम पेज था और यहाँ पे अगर मैं एंकर टैग लेता, ए ए टैग लेता और यहाँ पे हम लोगों को क्या लिखना होता है, हम्म, यहाँ पे हम लोग लिख देते जैसे कि S T A F F staff अगर मैं लिख दूं और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ S T A F F staff और फिर यहाँ पे पेज, ठीक है। और फिर हम लोग चलते यहाँ पे और पीछे जाते हैं हम लोग, फिर पीछे जाते ही आ गया हमारा पहला पेज जो खुल रहा था। अभी देखिए यहाँ पे स्टाफ पेज है, यहाँ पे क्लिक करेंगे हम लोग तो देखिए हम लोग स्टाफ पेज में आ जा रहे हैं, ठीक है। ठीक है, तो आज के क्लास के लिए इतना ही और नेक्स्ट क्लास में फिर हम लोग आगे देखेंगे और क्या-क्या है।